या हम स्कूल वैन में जा रहे थे, हमारी स्कर्ट के नीचे किसी ने हमारी थाइस पे हाथ रख दिया है, हम ये पापा को नहीं बता पाएँगे कि कल से वो जाने नहीं देंगे हमें।
जान।
उस घर से तो आपको ये बोल के निकाल दिया गया कि आप पराया धन हो, और इस घर में आपके साथ मारपीट हो रही है तो आपका घर कहाँ बचा? गाँवों में लड़कियों के साथ क्या होता है, आप कॉलेज जा रहे हो, आपके साथ चाहे छोटा भाई होगा ना, आप बड़ी हो, लेकिन भाई छोटा है, आपको भाई छोड़ना जाएगा कॉलेज तक।
Hello everyone, welcome to our podcast. आज का सेशन उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला जो journalism में अपना करियर बनाना चाहते हैं। कई सारे टॉपिक्स पे आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे साथ हैं journalist Sadaf Khan.
किसकी सरकार हो, कैसे वोटिंग की, पर आंदोलन भी तभी सफल होता है ना जब सरकार अच्छी हो और उस तरह की हो कि आपकी बात मान।
Welcome Sadaf, welcome to our podcast.
बहुत शुक्रिया आपका मुझे बुलाने के लिए।
अच्छा, आप ये बताएँ कि journalism किस तरह स्टार्ट कर सकते हैं, कैसे करियर बना सकते हैं? लाइक बहुत सारे लोग हैं जो journalism में आना चाहते हैं, रिपोर्टिंग करना चाहते हैं, तो कुछ बताएँगे इसके बारे में?
देखिए, journalism का क्या है कि अगर आपको डिग्री लेनी है या फिर अगर आप डिग्री लेना चाहते हैं तो वो बहुत अच्छी बात ले सकते हैं, लेकिन बिना डिग्री के भी journalism हो सकता है। पत्रकारिता इज़ समथिंग जो पैशन से होता है, जो सिर्फ पढ़ाई से नहीं होता है। अगर आप डिग्री करोगे तो आपको हो सकता है कुछ आयाम बता दिए जाएं कि ये टूल्स हैं, आप इस तरह से रिपोर्टिंग कर सकते हैं, आप इस तरह से फील्ड में जाके ये सब कर सकते हैं। बट मुझे ये लगता है कि किसी के अंदर अगर पैशन है journalism का, वो करना चाहता है, तो वो अपने स्कूल या कॉलेज टाइम से, मतलब जब आप ग्रेजुएशन में हैं या फिर जब आप स्कूल टाइम पे हैं, तो आप अखबार पढ़ना शुरू करो। आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा अखबार पढ़ोगे उतना आपको फ्लुएंसी आएगी, आपको पता चलेगा किस तरह की खबरें चल रही हैं, किस तरह से हमें खबरें करनी है। और मुझे ये लगता है कि सबसे सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो journalism है वो लिखना है। आपकी लिखने पे पकड़ अच्छी होनी चाहिए। आप कुछ भी लिखो, किसी भी मुद्दे पे लिखो, आप अपने घर के आसपास टूटी हुई सड़क पे लिख दो, आप घर के पास वाली मस्जिद पे लिख दो, आप घर के किसी भी छोटे छोटे मुद्दे पे आप अपनी तरफ से लिखना शुरू करो। वहाँ से आपकी वो प्रैक्टिस शुरू होगी कि किस तरह से हम लिख सकते हैं या किस तरह से मुद्दों को हम बड़े लेवल पे लाके उठा सकते हैं। मतलब अगर आप ग्रेजुएशन से हो तो मुझे ऐसा लगता है कि आप सोशल media पे आइए और अपने इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो या किसी भी चीज़ पे आप धीरे-धीरे लिखना शुरू करिए। प्लस जो journalist हैं आजकल, चाहे रवीश कुमार है, आरफा खानम शेरवानी है या फिर जितने बड़े journalist हैं, आप उन सब लोगों को सुनते रहिए, देखिए कि वो किस तरह से काम कर रहे हैं। जो अच्छी अच्छी रिपोर्ट्स हो रही हैं, जो जैसे इन्वेस्टिगेशन journalism हो रहा है, मतलब आज के टाइम पे तो journalism का आपको हाल पता ही है कि क्या हो गया, indian media का तो पूछिए ही मत। तो उस तरह की रिपोर्टिंग ना कि journalism is all about doing that work जो लोगों के काम आए।
journalism ये नहीं है कि आप टीवी पे बैठ के बहस करेंगे या फिर ज़्यादातर स्टूडेंट्स का क्या होता है, अगर वो media में एडमिशन ले लिया तो उनको लगता है कि हमें एंकर बनना है। हम एंकर बन जाएँगे तो ही हमारा journalism इज़ सक्सेसफुल करियर ऐसा नहीं है। journalism में बहुत सारी चीज़ें हैं। journalism में बैक स्टेज भी बहुत सारा काम होता है। सिर्फ़ एंकर बन के आपको लगता है आप journalism करोगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। रिपोर्टिंग करके जो ग्राउंड वाला journalism होता है, वो journalism करोगे तो ज़्यादा बेहतर है।
सो, Sadaf आपने अपने करियर की कैसे शुरुआत की?
तो मैंने जामिया से ग्रेजुएशन किया मास media में और उसी के दौरान करते करते we started a YouTube channel university circle.
okay पढ़ाई के साथ साथ।
तो हम पढ़ाई के साथ साथ तो हम लोग उसमें क्या करते थे यूनिवर्सिटी सर्कल में कि यूनिवर्सिटी से रिलेटेड education से रिलेटेड स्टूडेंट पॉलिटिक्स से रिलेटेड स्टूडेंट प्रोटेस्ट ये सब इन सबसे रिलेटेड खबरें हम उस पर चलाते थे। That was very successful J N U के इलेक्शन हम लोगों ने कवर किए एम यू इलेक्शन हम लोगों ने कवर काफ़ी कुछ कवर किया। उसी से मुझे लगता है कि मेरी एक आइडेंटिटी भी बिल्ड हुई और मुझे journalism में मतलब वो पैशन आने लगा। फिर उसके बाद I did my masters in women studies क्योंकि मुझे हमेशा से महिलाओं के इशू पर जेंडर इश्यूज़ पे इंटरेस्ट था। तो मैंने फिर उधर उस साइड पे थोड़ा रिपोर्टिंग करना शुरू किया और उसी की वजह से I got chance in BBC और बीबीसी में जो मेरी प्रोफ़ाइल है वो वीडियो journalist की है।
ओके
तो मैंने यहाँ पे कुछ महिलाओं के मुद्दे पर रिपोर्टिंग की है, जैसे एक मुद्दा था जिस पर मैंने रिपोर्टिंग की थी कि L G B T Q in Islam Islam में L G B T Q क्या होते हैं तो उस पर हमने अलग डिफरेंट डिफरेंट स्कॉलर्स से बात करके एक रिपोर्टिंग की थी।
ओके
इसके अलावा भी और एक बच्चा था L G B T Q उसने सुसाइड कर लिया था, वो मैंने रिपोर्ट किया। तो अभी I am still doing job in BBC
okay आपका एक्चुअल वर्क क्या होता है?
वर्क जो होता है so video journalism is like कि वन वन पर्सन आर्मी आप जाते हो फ़ील्ड पे, आप शूट भी करते हो, आप शूट करके लेके आते हो, उसके बाद उसको एडिट भी खुद ही करते हो, उसके बाद it's like a full package आप खुद से बना रहे हो।
ओके ओके कंटेंट भी खुद से क्रिएट करना राइट
कंटेंट भी खुद से क्रिएट करना है आपको, शूट भी खुद से करना है आपको, स्क्रिप्ट भी आपको खुद से करनी है, एडिटिंग भी आपको खुद से करना है।
शूट भी खुद से।
मतलब जो पूरा एक स्टूडियो का काम होता है वो एक बंदे को करना होता है।
तो मैनेजेबल है?
मैनेजेबल है और मुझे लगता है इंटरेस्टिंग है, मुझे मुझे अच्छा लगता है, मुझे मज़ा आता है इस काम में।
सो, आप शूट भी खुद करते हैं फिर उसको एडिट भी करते हैं।
और फिर उसके बाद उसकी स्क्रिप्ट भी तैयार करके उसको इंटरव्यूज़ भी खुद ही करने होते हैं, तो सब कुछ खुद ही करना होता है।
ओके तो ये टास्क कहाँ से मिलता है आपको? ये टास्क दिया जाता है असाइन किया जाता है या आप खुद से?
नहीं, ये टास्क ऐसा होता है कि पिच करना पड़ता है कि आपके पास कोई स्टोरी आइडियाज़ है तो आप अपने एडिटर को जाके पिच करोगे, या जैसे मैं ज़्यादातर विमेंस इश्यूज़ पे करती हूँ तो हमारे यहाँ पे एक मैडम है जो विमेंस इश्यूज़ से रिलेटेड चीज़ों को अप्रूव करती है, तो हम वहाँ पे जाके पिच करते हैं, उनको पसंद आता है, फिर वो थोड़े हमें आइडियाज़ देती हैं कि इस तरह से कर सकते हो, इस तरह से कर सकते हो, कॉन्टैक्ट्स देते हैं कि आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, फिर वैसे करके हम लोग फील्ड पे जाते हैं और फिर काम होता है।
हम्म। तो फ़ील्ड पे आप किसको अप्रोच करते हो? वो पहले से आइडिया लगता है कि किस किसको अप्रोच करना किसके पास जाना?
हाँ, जैसे मैं आरवे वाला बताती हूँ, एक स्टोरी थी जब बच्चे ने सुसाइड किया था, तो उसमें जब हमने अप्रोच किया तो बच्चा सुसाइड कर चुका था, उनकी मदर को हम लोगों ने कांटेक्ट किया तो उनकी मदर से interview किया, फिर मदर को interview करने के बाद then we talk to a psychologist कि बच्चों के साथ जो स्कूल में बुलिंग हो रही है, इसका क्या असर क्या पड़ रहा है बच्चों पे, या फिर इसको कैसे रोका जा सकता है, इस पे मदर और फादर्स या स्कूल कैसे भूमिका अपनी निभा सकते हैं, स्कूल प्रिंसिपल से बात की।
okay.
तो इन सब की वीडियो कंबाइन करके फिर हमने एक रिपोर्ट तैयार की विद टेक्स्ट जो नरेट करता है, जो पूरा नरेट करता है।
ओके
जैसे पहली बाइट मदर की आगे जो बता रही है कि मेरे बेटे के साथ ये हुआ, उसके बाद फिर वो नैरेटिव्स चल रहे हैं कि ये बच्चा ऐसा था, उसके साथ ये हुआ, फिर उसको पूरा ऐसे नरेट करके पूरी तीन या चार मिनट में हमें अपनी स्टोरी कंप्लीट कर लिया करनी होती है।
हम्म राइट प्रॉपर रिपोर्टिंग का आपका वर्क नहीं है लाइक जो रिपोर्टिंग करते हैं जा करके फील्ड्स में।
It's it's it is also a type of reporting.
Okay
मतलब रिपोर्टिंग्स में कई तरह की रिपोर्टिंग्स होती हैं।
Like
Reporting is not just about कि आप कैमरे पे खड़े होके यू आर डूइंग दिस तो ये रिपोर्टिंग है।
हम्म
दिस इज वीडियो journalism, ये वीडियो रिपोर्टिंग है। This is also reporting.
नहीं, मान लो कोई केसेस होते हैं ना लाइक कुछ हो गया अभी इस कॉलोनी में कुछ हो गया सो वहाँ जा करके उस इशू को जो हम लोगों को दिखाते हैं कि क्या हुआ यहाँ पर।
हाँ, उसको जो आप ये बोल रहे हैं ये हार्ड news होती है।
हार्ड news
news में भी दो तरह की, हार्ड news और सॉफ्ट news. तो मेरा जो इंटरेस्ट है वो ज़्यादातर फीचर और सॉफ्ट news की तरफ है, तो मैं उसी तरह के इश्यूज कवर करती हूँ।
ओके
तो उसमें फिर वही होता है कि आप पिच करो कि मैं इस मसले पे या इस मुद्दे पर रिपोर्टिंग करना चाहती हूँ।
अपने सीनियर को आपको पिच करना होगा ओके कि ये मेरे पास आइडिया है मुझे इस पर वर्क ओके
अपने सीनियर को पिच करते हैं, हाँ ये है, इस पे मुझे काम करना है, तो फिर वो आपको परमिशन देते हैं, अप्रूव कर देते हैं कि आप ये कर सकते हो। जो आप हार्ड news वाली बात करो उसके लिए वो रिपोर्टर्स अलग होते हैं कि अब यहाँ पे किसी बिल्डिंग में आग लग गई है तो आपको वो जाके लाइव दिखाना है या वो करना है, वो हार्ड news है।
ओके हम्म हम्म। कैसे पता पता कैसे चलता उनको कि बहुत तुरंत पता चल जाता है कि यहाँ क्या होने वाला और वो लोग बहुत जल्दी पहुँच भी जाते हैं। तो मतलब ये नेटवर्किंग होती है या फिर किस तरह?
ये ज़्यादातर तो news एजेंसी से हम लोग कंफर्म करते हैं, जैसे एएनआई है, पीटीआई है, तो इन लोग की खबरें चलती रहती है।
ओके हम्म
जैसे कोई ब्रेकिंग news आई, फिर भी बीबीसी में ये चीज़ है कि ये दो या तीन ऑथेंटिक सोर्सेज से कंफर्म करता है। अगर वहाँ पे आपका कोई बंदा है, कोई रिपोर्टर है, उसको भेज उसको भेजा जाएगा कि वहाँ पे आग लग चुकी है, आप तैयार रहो, अगर कुछ ज़्यादा बड़ा हुआ तो आपको जाना पड़ सकता है।
ओके
तो जो वो रिपोर्टर है वो ये करेगा कि वहाँ पे अगर जहाँ पे लगी है उसका कोई सोर्स होगा तो वो उससे कॉल करके पूछेगा, या फिर वहाँ पे डीसीपी है या एसपी है या एसएचओ है, उनसे कंफर्म करेंगे कि ऐसा कुछ हुआ है क्या, फिर वहाँ पे जाते हैं और करते हैं कवर।
हम्म हम्म ओके ओके अच्छा मुझे एक चीज़ बताइए जो news वगैरह होती हैं जो रिपोर्टिंग करते हैं लोग उसमें सच्चाई कितनी होती है?
<laughs> सच्चाई होती है। अब मैं indian media का एग्जाम्पल तो एकदम नहीं दूँगी यहाँ पे।
मुझे इंडिया का ही चाहिए क्योंकि हम इंडियन हमारी इंडियन इंडियन ऑडियंस ही है।
या indian media में देखिए मैंने उतना ज़्यादा काम किया नहीं है, मैंने एज ए इंटर्न ही काम किया था। तो तब तक तो जब मैंने काम किया तब तक हालात काफ़ी बेहतर थे। 2017 की बात है, 2016 और 17 की बात है।
तो फिर तो आप फिर तो आप और अच्छे से आप डिफ्रेंशिएट कर पाएँगे कि indian media किस तरह news दिखाती है कितनी सच्चाई वो दिखाती है और बाहर की media किस तरह दिखाती है।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ ये ये मैं बता सकती हूँ। indian media में क्या होता है कि कोई भी एक छोटे से छोटा मुद्दा है या फिर जैसे अभी कम्युनलिज्म या की चीज़ें चल रही हैं, हिंदू, मुस्लिम, ये सब दिखाना है तो आप एक साइड की चीज़ें कवर करते हो, एक साइड की नहीं करते हो।
हम्म राइट राइट
फॉर एग्जांपल राहुल गांधी की यात्रा चल रही थी आसाम वाली, आपने उसको पूरा नल एंड वॉइड किया। जितने बड़े चैनल्स थे एबीपी news हो, आज तक हो, जितने भी बड़े चैनल्स हो, आपको कहीं नहीं देखने को मिलेगी। फिर वहाँ पे जब उनको अरेस्ट कर लिया गया राहुल गांधी को, जब वो आसाम में जाने वाले थे तो वो खबर भी नहीं दिखाई।
हम्म राइट
तो इस पे मीम भी चल रहे थे <laughs> कि जब हमने यही नहीं दिखाया कि यात्रा चल रही है तो हम ये कैसे दिखाएँगे वो अरेस्ट हो गया है।
ये कैसे दिखा दे
तो indian media का ये हाल है कि इंटरनेशनल media में क्या है कि इंटरनेशनल नेशनल media जब भी कोई भी मुद्दा कवर करती है, जैसे बीबीसी में मैं काम कर रही हूँ और मैंने यहाँ पे देखा है कि कोई भी ब्रेकिंग news आई है, एक तो ये एकदम से नहीं चलाएँगे ब्रेकिंग news, जैसे वो बड़ी बड़ी खबरें देके चलाते थे एबीपी news की सबसे बड़ी खबर आज तक दिखा रहा है या एबीपी news दिखा रहा है, तो बीबीसी वो कभी नहीं करता है।
सबसे
और बीबीसी ये करता है हमेशा किसी बंदे पे आरोप लगा है अगर, तो वो दोनों साइड का पक्ष जान के फिर वो पूरी रिपोर्ट चलाता है। सो ये होता है कि बैलेंस करके चलाना होता है। journalism का काम है, journalist का एक काम होता है इंफॉर्मेशन देना।
राइट
इंफॉर्मेशन में ये नहीं करना कि हम अपनी साइड का एंगल डाल के कुछ इन्फॉर्मेशन पका के फिर आपको दे रहे हैं, जो indian media कर रहा है आजकल।
राइट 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 मुझे ऐसा लगता है media को न्यूट्रल रहना चाहिए और फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी बोला जाता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
बट जब हम indian media की जो हमारी मेन स्ट्रीम media है उसकी news हम देखते हैं या सुनते हैं तो हमें लगता नहीं है कि ये न्यूट्रल है।
हम्म।
हमें लगता है सिर्फ एक तरफा बात की जा रही है।
हम्म। हम्म।
सो, मतलब ऐसा इंडिया में ऐसा क्यों है?
इंडिया के अभी पॉलिटिकल हालात देख के आप कह सकते हो कि ऐसा है। प्लस यहाँ पे क्या है कि journalist का एक जर्नल journalist का काम होता है सरकार की आलोचना करना। सरकार काम कर रही है या नहीं कर रही है, वक्त वक्त पे ये देखते रहना।
राइट
बट indian media जो कर रहा है वो सबको दिख ही रहा है कि क्या है, तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है।
राइट
तो ये क्यों कर रहा है, अब प्रेशर है या करना है ऐसा या करना नहीं चाहता है। क्योंकि एक टाइम पे मैं अभी भी जब सोचती हूँ ना कि जब मैंने journalism करने का सोचा था, तो journalism एक ऐसा प्रोफेशन है, journalist की इज्जत हुआ करती थी।
बिल्कुल।
गाँव से लेके डिस्ट्रिक्ट से लेके शहरों से लेके, ही इज़ अ journalist या शी इज़ अ journalist.
अभी तो गाली देके भगा देते हैं बहुत हाँ।
अभी तो खाली देके भगा देते हैं। अभी मैं कहीं गाँव में जाके बोलूँ ये journalist, अरे होगी, हमें क्या लेना।
हम्म,
तो वो वैसा ये प्रोफेशन में जो बदलाव है ये मैंने अपने सामने देखा है। पता है ग्रेजुएशन जब मैं मास media कर रही थी तो ये कन्हैया और जेएनयू वाला मुद्दा हुआ था ना, वहाँ से इसकी शुरुआत मैंने होते देखी है।
कन्हैया कुमार।
मतलब उससे शुरुआत पहले हुई होगी, बट मुझे लगता है कि मैंने जब से होश संभाला मेरी अंडरस्टैंडिंग बनी है। तो वहाँ से हम रवीश कुमार को देखते सुनते आ रहे हैं और किस तरह से रवीश कुमार जो रिपोर्टिंग करता था और वो किस तरह से एकदम हताश होता चला गया हर एक चीज़ को लेकर। और पहले वो कितने पूरे एनर्जी के साथ रिपोर्टिंग कर रहा होता था रवीश कुमार, और फिर उसके बाद हमने धीरे धीरे देखा कि एकदम हताश होता चला गया।
एग्जैक्टली राइट
वो एनडीटीवी पे कभी वो ब्लैक कर रहे हैं, कभी वो कुछ और लेके आ रहे हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट क्रिएटिव चीज़ें कर रहे हैं। तो मतलब मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ से media का हालत ख़राब होनी शुरू हुई है और हम आज तक देख रहे हैं। अब तो मुझे लगता है कि मैं लोगों को ये बोलूँगी कि भाई media में मत ही आओ, बहुत ही बुरा हाल है।
अच्छा नहीं, हम बेसिकली मैंने तो देखना छोड़ दिया। मैं तो सोशल media के ज़रिए news या फिर इंटरनेट के ज़रिए ही देखता हूँ, बाकी news नहीं देखते हम लोग।
हम्म। हम्म, जैसे रवीश कुमार बार बार बोलते हैं कि टीवी मत देखो, टीवी मत देखो, तो वही है कि टीवी देखना इज़ लाइक आप अपने घर में या अपने मेंटल पीस आप खराब कर रहे हो।
Exactly right
भैया मैं इवन मेरे साथ ये होता है कि आप यकीन नहीं करोगे, journalist हूँ मैं और प्रोफेशन नहीं है कि आप खबरों से अपडेट रहना चाहिए आपको। मैं ट्विटर खोलती हूँ ना, ट्विटर खोलने के बाद मैं ट्रेंड्स देखती हूँ और मैं जब उसको स्क्रॉल करते चली जाती हूँ ऐसा लगता है कुछ कुछ हो रहा है, मतलब मेंटली आपका पीस खराब हो रहा है, आपको नहीं देखना है ये, छोड़ दो। तो मैं एकदम से उसको बंद करके चले जाती हूँ, नहीं देखना है।
exactly right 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 अगर हमें कुछ सच्चाई जाननी होती है ना तो हम सोशल media के थ्रू जानते हैं।
हम्म।
और एक फैक्ट है, ऐसा बोलते हैं कि विदेश में क्या होता है ना, जो मेन स्ट्रीम media होती है वो क्या करती है, वो सच्चाई दिखाती है जो सोशल media पर गलत शो करते हैं, स्प्रेड करते हैं कुछ गलत news.
हम्म। हम्म।
वो मेन स्ट्रीम media उसको सही साबित करती है कि असल में सच क्या है। बट इंडिया में क्या होता है, उल्टा होता है।
हम्म। हम्म।
जो हम news में देखते हैं फिर हमको क्लियर करना होता है सोशल media पे जा करके कि सच्चाई क्या है।
हम्म। तो इंडिया में क्या है कि मेन स्ट्रीम media आप खत्म समझिए, मेन स्ट्रीम media पूरी तरह से खत्म हो चुका है। ये सिर्फ और सिर्फ सरकार का पक्ष दिखाने वाली एक media रह गई है। विपक्ष तक को वहाँ पे जगह नहीं दी जा रही है, विपक्ष तक के लोगों को वहाँ पे बोलने नहीं दिया जा रहा है। लेकिन इंडिया में एक जो अच्छी बात है जो मुझे लगती है कि मेन स्ट्रीम media से हटके जो वैकल्पिक media आई है, जैसे वैकल्पिक media को आप इंग्लिश में क्या कहोगे, I don't know, alternative media I think,
वैकल्पिक media, optional, optional और alternative, okay.
alternative media, जैसे ये फिर यूट्यूब चैनल्स जैसे आप देख लीजिए, रवीश कुमार का यूट्यूब चैनल, और भी बहुत सारे लोग हैं, समधीश है, इतने अच्छे अच्छे इंटरव्यूज कर रहा है वो।
हाँ ओके right hmm
इसके अलावा जैसे द वायर है, द प्रिंट है, स्क्रॉल है, news लॉन्ड्री है, इस तरह की जो वेबसाइट्स हैं, ऑल्ट news है, जब इन लोगों ने आना शुरू किया तो इन लोगों ने फैक्ट चेकिंग करना शुरू किया और फैक्ट चेकिंग की वेबसाइट्स भी खुल गई हैं।
news laundry right hmm
तो मेन स्ट्रीम media खत्म समझिए, आप उस पर निर्भर हो ही नहीं सकते हो, आप उस पर डिपेंड ही नहीं हो सकते हो कि हमें कुछ खबर देखनी है, किसी सच्चाई का पता लगाना है तो वो देखना पड़ेगा।
exactly
नहीं, अब तो ये ये हो रहा है कि आप फैक्ट चेकिंग वेबसाइट्स देखते हो, तो वही है।
right राइट और लगता है कि पुराना ब्रेन स्टॉर्मिंग मतलब होता है ना कि ब्रेन वॉश कर रहे हैं लोग। अगर हम news चैनल देखते हैं तो मुझे टोटली ऐसा लगता है ब्रेन वॉश कर रहे हैं किसी एक चीज़ को लेकर के।
हम्म। एक एक ही नैरेटिव जब आप, आप पकाते रहोगे पकाते रहोगे पकाते रहोगे तो इंसान के दिमाग में वो भर ही जाएगा ना किसी भी तरह से, वही कंडीशनिंग जैसे होती है।
हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि journalism में ना करियर बहुत बड़ा है और स्पेशली आफ्टर दिस पेंडेमिक काफ़ी सारे पब्लिकेशंस, news और चैनल्स काफ़ी सारे आ चुके हैं जिससे करियर वर्टिकल्स भी काफ़ी हो गए। सो, जो journalism करने के बाद स्टूडेंट के पास मतलब क्या क्या ऑप्शन होते हैं, वो कहाँ कहाँ जा सकता है, क्या क्या कर सकता है?
तो पहले journalism में क्या होता था, कुछ थोड़े बहुत ऑप्शंस होते थे, रेडियो है आपका, प्रिंट media आ गया आपका, टीवी आ गया, बट अभी जब से डिजिटल media आया है ना, तब से आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे हो गए हैं। आप अब यूट्यूब चैनल बना सकते हो, आपको इंटरेस्ट है podcast में, आप podcast चैनल्स को शुरू कर सकते हो। इसके अलावा वेबसाइट्स हैं, आप वेबसाइट्स पे जा सकते हो। इसके अलावा रिपोर्टिंग्स में डिफरेंट डिफरेंट हैं, जैसे एंटरटेनमेंट रिपोर्टिंग आप कर सकते हो, लाइफस्टाइल रिपोर्टिंग आप कर सकते हो, हेल्थ रिपोर्टिंग आप कर सकते हो, प्लस स्पोर्ट्स रिपोर्टिंग आप कर सकते हो, जेंडर रिपोर्टिंग आप कर सकते हो। तो it depends on your passion. इसके अलावा इसके अलावा media media एक बहुत ब्रॉड टर्म है। Media is just not about journalism. Journalism ठीक है, उसका एक पार्ट है, बट media में भी लाइक पीआर है, जैसे एडवर्टाइजिंग है जैसे, तो इन सब चीज़ों में भी आप जा सकते हो। प्लस जो बैक वाला काम होता है, लाइक कैमरा है, आप कैमरा सीख लो, आप एडिटिंग सीख लो, इस तरह की बहुत सारे, जैसे अब ये नया ये जो वीडियो journalism वाली जो एक पोस्ट है ना, this is new in international media, और अब ये धीरे धीरे आई थिंक indian media भी अडॉप्ट करना शुरू कर देगा। तो जैसे एएफपी है, रॉयटर्स है और एपी है, बीबीसी है, अल जजीरा है, तो इन सब जगहों पे एक यही पोस्ट होती है पर्टिकुलरली वीडियो journalism. तो वीडियो journalism में इसके लिए आपको यही करना होगा, आपको कैमरा आना चाहिए, आपको एडिटिंग आनी चाहिए, आपका कंटेंट मजबूत होना चाहिए, आपकी रिपोर्टिंग स्किल्स मजबूत होनी चाहिए, तो तब जाके आप वो वाला काम कर पाओगे। तो ऑप्शंस बहुत सारे हैं, डिपेंड करता है कि पैशन क्या है बंदे का, क्या करना चाहता है।
अच्छा, education की हम बात करते हैं तो अभी ना काफ़ी बदलाव आ चुके हैं देश के अंदर, लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे पार्ट हैं जहाँ पर गर्ल्स को मतलब education अलाउड ही नहीं है, मतलब स्कूल education भी वो नहीं ले पाती। तो आपका क्या स्टैंड है इसमें?
देखिए, education का क्या है कि बदलाव आ रहे हैं इंडिया के अंदर, और वही है कि बदलाव धीरे धीरे आते हैं, बहुत ग्रेजुअली आते हैं। लेकिन जब हम रूरल पार्ट्स में देखते हैं ना, तो रूरल पार्ट्स में कभी भी महिलाओं की education पे फोकस ही नहीं था, from the starting till now है ही नहीं। तो क्या रीज़न है इसका? इसका रीज़न ये है कि हम लड़कियों की जो कंडीशनिंग हम करते हैं वो उस तरह की करते हैं कि लड़कियां घर के लिए बनाई गई हैं, वो घर के काम करेंगी, लड़के हैं वो पैसा कमाएंगे, तो उनके लिए education ज़रूरी है। इवन मैंने अपने गांव में और रूरल इलाकों में देखा है कि कुछ लड़के जिन लोगों को एकदम इंटरेस्ट नहीं है पढ़ने में, उनको ज़बरदस्ती मार मार के पढ़ाया जाता है कि नहीं आपको पढ़ना है, आपको पढ़ना है, आपको कुछ बड़ा हासिल करना है। और बेटियां, बेटियों को क्या करना है पढ़ के, उनको education क्यों ज़रूरी है? मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ कि एक घर है, वहाँ पे तीन बेटियां हैं और एक बेटा है, और बेटा सबसे छोटा है और जो बेटियां हैं वो सारी बड़ी हैं और उनके फादर का इंतकाल हुआ है। तो अब क्या आ रहा है कि जब बेटा बड़ा होगा तब वो कुछ करेगा, जो बेटियां हैं जो बड़ी हैं उनको कोई गिनती में भी नहीं ला रहा है।
तो वो इसी वजह से है क्योंकि वहाँ पे education नहीं है। और ये ये जो ज़्यादा करते करते हैं ना जो लोग, मुझे ऐसा लगता है मर्दों से ज़्यादा ना महिलाएँ पेट्रियार्कल है उस गाँव में या उस एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में। और वो क्यों है? क्योंकि वो कंडीशनिंग वैसी हो रखी है। वो बचपन से ही आपको वैसा सिखाया गया, आपने अपनी माँ से वैसा सीखा है। मैं हूँ अगर और मेरी माँ बहुत पेट्रियार्कल है तो मैंने अपनी माँ से ये सीखा है कि नहीं, लड़कियों को तो ऐसे ही रहना है। तो इस वजह से ये है कि लड़कियों को नहीं पढ़ाना है, तो खासकर रूरल इलाकों में।
Gandhi ji said if you educate a man you educate a person, if you educate a woman you educate an entire family. So आपका क्या व्यूज़ है इसके ऊपर, मतलब कैसे कुछ बताएँगे कि एक, एक अगर एक लड़की को पढ़ाया जा रहा तो पूरी मतलब आने वाली जनरेशन को भी वो पढ़ाएगी या वो एजुकेटेड होगी वो फैमिली।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। तो यही है कि जब एक मर्द को पढ़ाते हैं ना, मुझे ऐसा लगता है कि लड़कियाँ और जो औरतें होती हैं ना, वो सेंसिटिव होती हैं। दे आर सो सेंसिटिव. अगर आप उनको पढ़ाओगे या उनकी कंडीशनिंग उस हिसाब से करोगे कि उनका दिमाग खुलेगा, दिमाग के जाले हटेंगे। जो बचपन में जाले लगा दिए जाते हैं ना लड़कियों के दिमाग में कि आपको ये करना है, आपको ये करना है, बस आपको यही ही करना है, यही ही आपकी दुनिया है, वो जो एक स्ट्रक्चर सेट कर दिया जाता है। जब आप पढ़ोगे, पढ़ाई से भी मेरा ये है कि सिर्फ डिग्रियाँ नहीं, मतलब डिग्रियाँ और जो डिग्रियाँ हैं या कॉलेज education है, ये सब ज़रूरी है to become an independent women.
ओके Okay
But मुझे लगता है कि इनसे हटके, स्ट्रक्चर से हटके आपको किताबें पढ़नी है, आपको डिफरेंट डिफरेंट किताबें पढ़नी है, तब आपका दिमाग खुलेगा। लेकिन जब आप कुछ जैसे रूरल इलाकों में होता है कि लड़कियों को पढ़ाते हैं, लेकिन वो जो लोकल कॉलेजेस होते हैं ना, जैसे मैं फॉर एग्जांपल मैं मुजफ्फरनगर और मेरठ की बात करूँ तो वहाँ पे एक चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी है, उसके कॉलेजेस सब जगह पे हैं और वहीं पे उन लड़कियों को पढ़ा दिया जाता है।
राइट राइट सब जगह
वो लड़कियाँ एमए कर लेती हैं, उनको एप्लीकेशन लिखनी नहीं आती है। ऐसी पढ़ाई का क्या फ़ायदा? और फिर कहेंगे कि नहीं, हमने तो अपनी बेटी को पढ़ाया है। पढ़ा के क्या हुआ? दिमाग के जाले हटे? नहीं हटे, दिमाग तो वहीं के वहीं है उनका। तो education का मतलब है आपको बेहतर तालीम, एक ऐसी तालीम जो दिमाग के जाले खोले, और वो खुलेगा जब आप डिफरेंट डिफरेंट पर्सपेक्टिव देखोगे, जब आप डिफरेंट डिफरेंट एनवायरनमेंट की किताबें पढ़ोगे, डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स की चीज़ें पढ़ोगे, डिफरेंट डिफरेंट राइटर्स को पढ़ोगे, फीचर पढ़ो या नॉन फीचर पढ़ो, कुछ भी पढ़ो, बस पढ़ो। और जब आप पढ़ोगे तभी ये होगा कि दिमाग के जाले खुलेंगे। तो back to the back to your question, जब एक महिला पढ़ेगी तो वो घर को लेके चलेगी ना। जैसे मुझे इससे भी वैसे this is this is also problematic कि हमेशा महिलाओं से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि फैमिली को वही लेके चले, या फिर अपने बच्चों का ध्यान वही रखे, या फिर अपने बच्चों की कंडीशनिंग वो करे, वही सब चीज़ों का ख्याल रखे।
राइट
This is also problematic, but अब अगर है और इसी तरह से बदलाव आना है और छोटी छोटी स्टेप्स से बदलाव आएगा तो इट्स ओके। एक महिला को पढ़ाओगे वो अपने बच्चों को पढ़ाएगी, और अगर एक खुले दिमाग की महिला होगी ना, जिसके जाले हटे हुए होंगे, तो वो अपने बेटी और बेटे में कभी फ़र्क नहीं करेगी।
और जब वो बेटी और बेटे में फ़र्क नहीं करेगी तो वो दोनों की सेम कंडीशनिंग करेगी। तो वहाँ पे जेंडर नहीं पता होगा बच्चों को, उसको ये नहीं पता होगा कि मैं लड़की हूँ और मैं इस वजह से ये नहीं कर सकती हूँ, या मैं लड़का हूँ तो मैं इस वजह से ये कर सकता हूँ। ये नहीं होगा, और ये तभी होगा जब आप महिलाओं को education दोगे। और education सिर्फ डिग्रियों वाली नहीं,
सो डिग्रियाँ वाली education नहीं, जाले हटाने वाली।
जाले जो दिमाग के जाले हट जाएं, मैं हमेशा यही कहती हूँ।
कौन सी बुक पढ़ने से जाले हटेंगे, कुछ बताएं प्लीज़ आप, कि चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी या कोई भी ऐसी यूनिवर्सिटी से ना करें कि आपने एमए कर लिया, आपको एप्लीकेशन नहीं लिखनी आती, या कुछ भी आप पढ़ भी नहीं सकते, लिख भी नहीं सकते।
हम्म हम्म
मुझे तो आप फ्रस्ट्रेटेड लग रहे हो
<laughs>
कि ऐसा कुछ हुआ है या आपके ऊपर भी प्रेशर है या कुछ रोका गया है आपको भी।
बिल्कुल। <laughs> बिल्कुल, मैं बता देती हूँ। मतलब मैं भी एक ऐसी ही जगह से आती हूँ, वहाँ पे भी चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी का एक कॉलेज हुआ करता था, जहाँ से मोहल्ले की सारी लड़कियाँ पढ़ रही थी। इवन मेरी फुप्पो की लड़की वहाँ से पढ़ी है, आसपास के मोहल्लों की जितनी लड़कियाँ थी सब वहीं से पढ़ी हैं। और उस टाइम तक हमें लगता था education ये होती है, मतलब सिर्फ यही है कि आप कॉलेज जाओ, आप एग्जाम दे दो, आपके पास एक बीए की डिग्री आ गई, उसके बाद आपकी शादी हो जानी है, सिर्फ यही है education का मतलब।
कई लोगों को मैं भी जानता हूँ जो चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं और वो अच्छी पोस्ट पर हैं, उनके जाले हटे हुए हैं।
नहीं। हम्म। हम्म। तो फिर उनको एक्सपोजर मिला होगा। आप मर्द की बात कर रहे हैं औरत की?
मर्द की बात कर रहा हूँ।
एग्जैक्टली तो वही है कि मर्द को एक वैसा माहौल मिलता है, उनको वैसा एक्सपोजर मिलता है कि वो गाँवों में लड़कियों के साथ क्या होता है, आप कॉलेज जा रहे हो, आपके साथ चाहे छोटा भाई होगा ना, आप बड़ी हो लेकिन भाई छोटा है, आपको भाई छोड़ना जाएगा कॉलेज तक और भाई ही वापस लेके आएगा।
राइट। बट ये तो ठीक है ना, अच्छी चीज़ है ना
आप किसी कैसे अच्छी चीज़ है,
कि आपको सिक्योरिटी मिलेगी, भाई आपके साथ जा रहा छोड़ने।
छोटा भाई है वो क्या सिक्योरिटी देगा मुझे?
फिर भी आप घर वालों को बता देगा करके बहन कहाँ जा रही
<laughs> तो ये तो वो हुआ ना कि आप नजरें रख रहे हो, है ना?
है। ओके।
मतलब आप अगर आप अपनी बेटी पे इतना यकीन नहीं कर सकते हो कि वो अकेली कॉलेज जा पाए और वहां से वापस आ पाए और कॉलेज में जाके उतना एक्सपोजर ले पाए। इवन गाँव के इलाकों में ये होता है कि लड़कियों को मना करते हैं कि दोस्ती मत रखो, लड़कों से दोस्ती मत रखो, लड़कों से दोस्ती नहीं करनी, लड़कों से बात नहीं करनी।
राइट।
ये हवा है कि आपको फोन नहीं यूज करना है, आपको सेल्फियां नहीं लेनी है, आपको फेसबुक पे फोटो अपलोड नहीं करनी है। मेरी मेरे मेरे पापा से लड़ाइयाँ होती थी इस बात पे।
बट गाँव की लड़कियाँ तो ये ज़्यादा करती हैं, दोस्ती ज़्यादा करती हैं, सेल्फीज, वीडियोज, ये सारी अब गाँव की लड़कियाँ ज़्यादा करती हैं।
कहाँ करती हैं, कहाँ करती हैं?
नहीं, अगर आप अभी का ट्रेंड देखेंगे तो बहुत ज़्यादा अभी भी उनको रोकते हैं बट <laughs> नहीं रुकते।
अभी का अभी के ट्रेंड पे अगर आप जा रहे हो, मैं अपने जमाने की बात कर रही हूँ। हम्म। अब अब तो ये है ना कि वो ब्लॉक कर देते हैं। हम इंस्टाग्राम पे हम सारी फैमिली को ब्लॉक कर देंगे, फेसबुक पे सबको ब्लॉक कर देंगे, फिर हम करेंगे, लेकिन छुप के कर रही है ना।
राइट। सो आपका कहने का मतलब
आप फैमिली से छुप के करना और फैमिली को बता के करना दो अलग चीज है। जब फैमिली ट्रस्ट करेगी ना, तो जो एक लड़की होगी ना वो अपनी फैमिली को हर एक चीज बता पाएगी, पर और मुझे मेरी फैमिली गाइड भी कर पाएगी कि तुम यहाँ पे ये गलत कर रही हो।
राइट।
बड़े हैं ऑब्वियसली, उनके पास एक्सपीरियंस ज्यादा है, चाहे वो कंजर्वेटिव हो या कुछ भी हो, बट दे आर एक्सपीरियंस्ड। अगर मैं कुछ अपना पर्सनल शेयर करूंगी बिकॉज दे ट्रस्ट मी, और वो मुझे डांटेंगे नहीं, मुझे समझाएंगे, तो ये अच्छी चीज़ है। जैसे मेरे पापा करते थे, मेरे पापा थे कि वो हमेशा हमें शाम से लेकर रात तक लेके बैठते थे और हमें डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें बताते थे कि आपको ज़िंदगी में ये करना है, आपको ज़िंदगी में ऐसे आगे बढ़ना है।
ओके।
हम उनसे अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स भी शेयर कर सकते थे। तो जब ऐसा घर का माहौल होगा तब ये होगा, लेकिन जहाँ पे डर होगा कि मैं यहाँ पे ये बता दूँगी कि मेरी इस लड़के से बात हुई, या फिर मुझे स्कूल में या कॉलेज में इस लड़के ने ये बोल दिया और इस बात पे मेरे पापा मुझे पढ़ाई छुड़वा देंगे या मुझे कॉलेज जाना बंद करवा देंगे, तो वो लड़की क्यों बताएगी? वो तो डर के बैठ जाएगी।
सो आपका मतलब है कि फ्रीडम होना चाहिए बच्चे के पास, जो पढ़ाई करने जा रहा है या कहीं भी जा रहा है, छोटे भाई के साथ ना जाए, अकेला जाए।
बिल्कुल होना चाहिए, बिल्कुल। उस वो एक लड़की है जो कॉलेज जा रही है, और जब कॉलेज जाती लड़की के पास क्या दिमाग नहीं है?
राइट।
क्या उसके पास अपनी समझ नहीं है?
नहीं, ये आपकी बात मुझे
इतनी समझ, इतनी समझ उस छोटे भाई के पास है कि वो हिफाजत कर सके। और क्यों हम बाप और भाइयों को मुहाफिज बनाएँ अपना? आप हमें इस लायक नहीं बना सकते कि हम खुद अपनी हिफाजत कर सके? आप बनाओ ना हमें इस लायक। आप क्यों भाई और बाप भाई या मियाँ को जिम्मेदारियाँ दे रहे हो कि आप हमारे मुहाफिज बनो?
राइट,
हमें ज़रूरत नहीं है किसी की मुहाफिजत की। अगर आप हमें इंडिपेंडेंट बनाएँगे, हम खुद अपनी हिफाजत कर सकते हैं।
ये मुझे आपकी बात बहुत अच्छी लगी। <clears throat> Sadaf, जैसे हमने आपकी प्रोफाइल देखी, so we seen that you are vocal about many topics, specially you focus on safeguarding women rights. So आपने कभी इसके ऊपर रिसर्च किया है child marriage के ऊपर?
तो मतलब मैंने कभी ऐसे किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर रिसर्च तो नहीं किया है, लेकिन मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस से सोशल media पर लिखती हूँ। जैसे मैं जिस बैकग्राउंड से आती हूँ वहाँ पे महिलाओं को नहीं पढ़ने दिया जाता था। वहाँ पे कुछ हाफिज़ और कुछ मौलाना इवन ये भी कहते थे कि महिलाओं को मत पढ़ाओ, ये बिगड़ जाएँगी, इनको अंग्रेज़ी तालीम नहीं देनी है, अंग्रेज़ी तालीम देंगे तो ये बिगड़ जाएँगे। हाँ, तो वो होता है कि अंग्रेज़ी तालीम मत दो महिलाओं को, ये बिगड़ जाएँगी, इनको वो दीनी तालीम दी जाए, दीनी तालीम देंगे तो ये बच्चों को ज़्यादा अच्छे से परवरिश करेंगे, या ब्ला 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 जो भी चलता है मौलानाओं का। खैर मैं किसी मौलाना को का ये नहीं कर रही हूँ, किसी को गलत नहीं ठहरा रही हूँ, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस पे बोल रही हूँ।
अब तो बोल दिया आपने। <laughs>
नहीं, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस पे बोल रही हूँ जो मैंने देखा है। मेरे पापा भी हाफिज़ थे और मेरे पापा ने भी आई थिंक मौलवी का कोर्स किया हुआ था और वो इमामत भी करते थे।
ओके,
बट मेरे पापा ने कहा कि नहीं, मैं अपनी बेटियों को पढ़ाऊँगा। और जब उन्होंने पढ़ाया और हम जब उस बैकग्राउंड से निकल के आए, एक, एक वक्त तक पापा वाज ऑल्सो कंजर्वेटिव, क्योंकि वो सोसाइटी वैसी थी, उस सोसाइटी के एक विक्टिम जो होता है ना, वो विक्टिम वो भी थे। लेकिन जब धीरे धीरे वो निकल के आए, उन्होंने वो जामिया आए, वो जामिया में आके चीज़ें दिखते थे कि अच्छा लड़कियाँ पढ़ती हैं, लड़कियाँ बाहर निकलती हैं, तो उनका चीज़ें फिर चेंज हुई। बट एक वक्त तक हम, हम लोगों के साथ ये था, मैं और मेरी बड़ी बहन थे उस वक्त तक जब पढ़ाई करते थे, तो ये था कि आपको ट्वेल्थ तक पढ़ना है, उसके बाद आपकी शादी हो जाएगी। बट हम लोग के ख्वाब हमेशा से ऐसे थे कि नहीं, हमें कुछ करना है, इंडिपेंडेंट बनना है, ये करना है, वो करना है। तो जब वहाँ से वो चीज़ें शुरू हुई और हमने एक्सपीरियंसेस देखे ना कि सर पे दुपट्टा रख के आपको बाहर निकलना है, हमेशा सर पे दुपट्टा रखना है, मगरिब के बाद आपको घर से बाहर नहीं निकलना है, मगरिब के बाद आप घर से बाहर निकलोगे तो फलां ये कहेगा, फलां वो कहेगा, कुछ लड़के खड़े होंगे गली मोहल्ले में जो आपको इधर टच करेंगे, आपको उधर टच करेंगे, आपको माशाल्लाह बोलेंगे, आपको ये बोलेंगे।
लड़कियों को आप अंदर बंद करोगे, उन लड़कों को नहीं बोलोगे कि आप मगरिब के बाद घर घर के बाहर मत निकलो, आप आप अंदर बैठो।
खैर वो लड़के भी तो मुस्लिम है जो बोलेंगे।
वो भी तो मुस्लिम है और सारे मुसलमान ही थे वहाँ पे। हम लोग के साथ हुए हैं एक्सपीरियंसेस, मेरे और मेरी बहन के साथ हुए हैं। इतना शेल में रखने के बावजूद, क्योंकि वहाँ का माहौल ऐसा है और हमारे पापा को हमें उस शेल में रखना पड़ा, उस शेल में रखने के बावजूद उन गली मोहल्लों से निकलते हुए सेक्सुअल हैरेसमेंट हुआ है, मेरा और मेरी बहन का हुआ है। और ऐसा नहीं है कि ये जिन गाँवों में जो ये मुहाफ़ज़त दे रहे हैं अपनी बेटियों और अपनी बहनों को, उनके साथ कुछ नहीं हो रहा है। वहाँ पे अभी भी ऐसी लड़कियाँ हैं जिनके साथ घरों में बहुत सारे सेक्सुअल हैरेसमेंट हो रहे हैं, अपनों से हो रहे हैं, पर इस पर कोई बोलता नहीं है। वही बात है ना कि जब आप औरत की बात पे आते हो तो आपको सिर्फ औरत से जो वाबस्ता दिखता है वो अपनी इज्जत दिखती है और पर्दा दिखता है कि उनको कॉकरोच बना देना है। तस्लीमा नसरीन कहती है कि जैसे जैसे लड़कियां बड़ी होती जाती हैं कॉकरोच बनती जाती हैं, और ये कॉकरोच उन्हें कौन बना रहा है? ये हमारा समाज बना रहा है। कॉकरोच बनाने से मतलब है कि वो कोनों में छुप जाती हैं। तो हम जब छोटे छोटे होते हैं तो हम बाहर खेल सकते हैं, मिट्टी में खेल सकते हैं, बच्चों के साथ खेल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं। जब आप धीरे धीरे बड़े हो रहे हो, आपकी वो प्यूबर्टी एज हिट कर रही है और लग रहा है कि आपकी बॉडी में कुछ चेंजेस आ रहे हैं, इट्स लाइक जैसे कुछ बॉडी कुछ डिफरेंट चीज़ है। मतलब एक महिला के पास जो है या एक मर्द के पास जो है, सबको पता है क्या है, है ना।
राइट,
तो बॉडी में जितना डिफ्रेंसिएशन आता रहता है वैसे वैसे आप उनको एकदम कोनों में दबा देते हो कि नहीं आप या तो बुरखा पहन के निकलो या तो हिजाब पहन के निकलो या आप अपना मुंह कवर करके निकलो। जैसे हम लोग जब पढ़ते थे इंग्लिश मीडियम स्कूल हमारे गांव में नहीं था पर नोएडा में था, मेरे पापा ने एडमिशन कराया था मैरीगोल्ड पब्लिक स्कूल, तो हम लोग स्कर्ट पहन के जाते थे क्योंकि उस स्कूल की ड्रेस स्कर्ट थी और इंग्लिश मीडियम स्कूल था। तो मेरे पापा ने ये कहा कि तुम लोग स्टॉकिंग्स पहन के यहाँ से जाया करो, चाहे बस में जाके उतार दिया करो। तो खैर उनका दिमाग उस तरह से बदला, लेकिन फिर भी जब हम जा रहे हैं स्कर्ट पहन के, मैं और मेरी बहन, और पत्थरों पे जो मर्द बैठे हैं वो यहाँ से लेके वहाँ तक देखते थे जहाँ तक हम लोग नज़रों से ओझल ना हो जाएं। तो ये आप करते हो, आप इतना अनकंफर्टेबल कर देते हो लड़कियों को कि वो ना तो घर से बाहर निकल पाए, ना वो education ले पाए, ना वो इंडिपेंडेंट हो पाए, ना वो मजबूत हो पाए, ना उनके दिमाग के जाले हट पाए, कुछ ना हो पाए। तो जहाँ तक child marriage का आ, की बात आप करें तो child marriage अब बहुत कम हुई है, पहले बहुत ज़्यादा थी। मतलब मैं अपने नानी के ज़माने की बात करूँ तो मेरी नानी की चौदह साल की उम्र में शादी हो गई थी, नाना तीस साल के थे। तो उस तरह की चीज़ें हैं, ख़ानदान में देखी हैं, अपने इलाकों में देखी हैं। पर अभी जैसे जैसे डेवलपमेंट आ रहा है या फिर कहें कि थोड़ा बहुत भी awareness आ रही है, तो अब धीरे धीरे कम हुई है। मतलब अब ये होता है कि अट्ठारह साल से पहले शादी नहीं कराएंगे, पर मैं तो अट्ठारह साल के बाद भी बीस, इक्कीस, बाईस में भी अगर आप शादी करो, मैं तो उसको भी child marriage ही मानती हूँ, क्योंकि आपके अंदर दिमाग नहीं आया ना।
सही बात।
आप, आपको, आप अपने आप को नहीं संभाल पा रहे हो तो आप शादी करके एक रिश्ते को कैसे संभालोगे? एक रिश्ते को संभालने के लिए एक्सपीरियंस चाहिए होता है, तभी रिश्ते खराब होते हैं।
और आई थिंक तभी रिश्ते ख़राब होते हैं बाद।
तो Child marriage पहले जो हो जाती थी कि आपको नहीं पता आप, आपकी शादी किससे हो रही है। इवन अगर अट्ठारह या उन्नीस साल के बच्चे की भी शादी हो रही है तो उसको नहीं पता कि किस तरह का इंसान है वो, या मुझे किस तरह का इंसान चाहिए, उसने तो अभी एक्सप्लोर ही नहीं किया है, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो।
राइट।
तो इसलिए अब फिलहाल खैर चाइल्ड मैरिजेस कम हो रही हैं, बहुत अच्छी बात है, और मुझे लगता है कि धीरे धीरे हो ही जाएंगी।
नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की जो रिपोर्ट थी 2005 और 2006 की अगर हम रेट की बात करें तो तब 47-48 परसेंटेज था इंडिया के अंदर जो चाइल्ड मैरिजेस थी, अप्रोक्स मान लो 50 परसेंट के आसपास।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन 10 साल बाद काफ़ी कुछ डिक्लाइन हुआ, काफ़ी रिड्यूस हुआ, काफ़ी डेवलपमेंट हुआ।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद 10 साल के बाद देखने को मिलता कि 22, 23, 25 के 25 26 के बीच में परसेंटेज गिर जाता काफ़ी।
हम्म। हम्म।
तो और अभी 21 की हम बात करें तो 23 परसेंटेज अभी भी है कि इतनी मैरिजेस होती हैं अभी, राइट।
हम्म। हम्म।
सो क्या हम ऐसा प्लान कर सकते हैं?
हम्म।
प्लान बेसिकली हमें अपने घर से स्टार्ट करना होगा।
बिल्कुल।
अभी हम गवर्नमेंट को जाकर के अपना प्लान नहीं बता सकते कि आप ये करो तब जा कर के ये रुकेगा, बट बिल्कुल गलत है, बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
ना। हम्म। हम्म।
लेकिन आपके नज़रिए से क्या आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या रहेगा, किस तरह हम प्लान कर सकते हैं?
हम्म।
अगर हम पढ़ाई कर रहे हैं, हम अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं, अच्छी education तालीम हमें मिल रही है, तो जो हमारे पेरेंट्स पढ़े लिखे नहीं हैं या हमारे आसपास के लोग नहीं हैं उतने एजुकेटेड, तो उनको हम किस तरह समझाएं, क्या प्लान उनको बताएं कि क्या होना चाहिए, कैसे, कुछ बताएंगे आप?
हम्म। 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 हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि आप अपने पेरेंट्स को, आप पढ़े लिखे हो, आप इतना अवेयर हो गए हो कि Child marriage नहीं होनी चाहिए और बहुत सारे राइट्स पे आप अवेयर हो गए हो, तो अपने माँ बाप को एकदम से नहीं आएगा। आप एकदम से समझाओगे तो लगेगा तो बहुत रिवोल्यूशनरी हो गई है, अब नहीं इसको नहीं, ऐसे बोलते भी हैं कि और पढ़ा लो, और पढ़ाओ बेटियों को, देखो ये तो ऐसी ऐसी बातें कर रही है, तो बड़ी बड़ी बातें कर रही है।
राइट, नहीं पढ़ाना चाहिए इसको। हम्म, बेटे को मुझे बोल देते
हाँ हाँ, और बेटों को पढ़ा, किसी को भी पढ़ाया, बोलेंगे और पढ़ा ले, अंग्रेजी तालीम दे लो और इनको ये तो ऐसे हो जाएंगे। तो मुझे लगता है धीरे धीरे चेंज आएगा। तो धीरे धीरे आप खुद को या तो उस मकाम पे लेके आओ कि जहाँ पे आपकी बात लोग सुन सके, लोगों को लगे कि ये कुछ अच्छा कर रही है या कर रहा है, तो यहाँ से उनकी बात सुनी जाएगी।
सुन सके। राइट,
और आप धीरे धीरे awareness शुरू करो। जैसे मेरे घर में, मेरे घर में माहौल पहले बहुत कंजर्वेटिव रहा होगा, लेकिन जब से हम लोगों ने धीरे धीरे बैठ के बातें करनी शुरू की, शायद मेरी अम्मी का माइंडसेट पाँच साल पहले ये नहीं रहा होगा जो आज है। और वो इस वजह से है क्योंकि अभी दो उनकी बड़ी बेटियां हैं जो अच्छी खासी पढ़ी लिखी हैं और ओपन माइंड और दिमाग के जाले हटे हुए हैं, मुझे ऐसा लगता है। अभी भी प्रोसेस में है, बहुत सारे जाले हटने बाकी होंगे अभी भी। हाँ, बट फिर हमने धीरे धीरे अपनी अम्मी को चीज़ें समझानी शुरू की।
ओके,
जैसे शादी की बात है कि अगर हम शादी करेंगे तो हम दहेज नहीं देंगे। जबकि ये बहुत नॉर्मल नहीं है, लोगों को लगता है कि तो शर्त लगा रही है, ये तो शर्त के साथ शादी कर रही है कि मैं तो दहेज नहीं दूँगी। तो ये ऐसी चीज़ है। फिर हमने इसके बारे में अम्मी को बताया कि देखो ये इस तरह से गलत है या फिर होता क्या है, अगर हम मुस्लिम हैं और हम मुस्लिम सोसाइटी में रह रहे हैं तो हमें उनको थोड़ा सा ना कुरान और इस्लाम के नज़रिए से समझाना पड़ेगा।
राइट
और जब हम उनको उस नज़रिए से समझाएँगे तब शायद उनको थोड़ी सी चीज़ें समझ आएँगी, क्योंकि अभी भी हमारे समाज में क्या है ना, लोग मौलवियों की और सामाजिक बातें ज़्यादा सुनते हैं, कुरान की नहीं सुनते हैं।
राइट
जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊँ, इस केस में औरत इद्दत करती हैं जब किसी मर्द का इंतकाल हो जाता है है ना, तो वो चार महीने का वेटिंग पीरियड होता है।
इंतकाल हो जाता राइट
लेकिन होता क्या है कि उस चार महीने के वेटिंग पीरियड को ऐसा हवा बना दिया जाता है कि वो औरत को हवा तक ना लगने दें, औरत को धूप तक ना लगने दें।
हम्म राइट धूप तक ना लगे।
और जब हम उनसे ये बोलेंगे कि कुरान में इस चीज़ का ज़िक्र नहीं है, कुरान में सिर्फ इतना ज़िक्र है कि चार महीने का आपका वेटिंग पीरियड है, बस इतना है, इसके अलावा ये नहीं है कि आपको पर्दा करना है। फिर वही पर्दे की बात इस्लाम में आती है तो पर्दा तो औरत के लिए उतना ही है, हमेशा से उतना है, वो सिर्फ इद्दत पीरियड में ही क्यों आता है? अगर किसी का हस्बैंड है जो यंग था, उनका इंतकाल हो गया है और बच्चे छोटे हैं, तो आप उनको चार महीने इद्दत में बिठा दोगे, वो खाएगी क्या? जब लेकिन हम उनको जब ये सब बातें बताते हैं, जब हम उनको
बट वो खाना तो प्रॉपर खाते हैं ना इद्दत के टाइम पे भी तो खाएँगे क्यों नहीं मतलब?
खा खाने का मतलब है कि आपका यंग शौहर थे जिनका इंतकाल हो गया, अब आपकी कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है और महिला को बिठा दिया गया है चार महीने के लिए इद्दत पे, अब कौन करेगा घर के काम?
राइट हम्म।
और औरत को आप वैसे भी चार महीने बाद भी मुझे लगता नहीं निकलने देंगे कि नहीं तुम ये नहीं कर सकते हो, तुम वो नहीं कर सकते हो, अब इधर के लोग चाचा आ जाएँगे, अब ताऊ आ जाएँगे, अब वो आ जाएँगे। तो ये ये खैर सोशली वैसी चीज़ें हैं। तो वो मैं कह रही हूँ कि जब आप इन सब चीज़ों, ये सारी चीज़ें बता के अवेयर करेंगे ना, इस्लाम के नज़रिए से अगर मुसलमान लोग हैं, या फिर और थोड़ा लॉजिकल रीजंस दे के ब्रॉड पर्सपेक्टिव।
या हम सभी की बात एक मेजोर हम एक जनरली बात कर रहे हैं किसी मुस्लिम्स की या किसी कम्युनिटी को लेकर के बात ही नहीं कर रहे हैं।
हम्म। हाँ नहीं, जनरली जनरली जब हम बात कर रहे हैं तो जब आप उनको लॉजिकली पर्सपेक्टिव दोगे और डिफरेंट पर्सपेक्टिव दोगे उनको लगातार, this is a like constant process कि आप उनको लगातार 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 समझाते जाओ समझाते समझाते तो हो सकता है कुछ वक्त बाद जाके चेंज आ जाए।
मतलब जो जैसी कम्युनिटी है जिस चीज़ को जिसमें वो बिलीव करते हैं उसका एग्जाम्पल लेकर के उनको समझ
जिसमें वो बिलीव, उसका एग्जाम्पल देके, हाँ बिल्कुल, तो उस तरह से जब आप समझाओगे तो हो सकता है उन लोग को समझ आए।
ओके
यही मुझे लगता है awareness का। और फिर awareness का सबसे बड़ा मुझे लगता है कि आप अपनी ज़िंदगी में खुद मिसाल कायम करो अपनी ज़िंदगी, तो आपकी ज़िंदगी से लोग एग्जाम्पल लें कि अच्छा देखो उन्होंने ऐसा किया था।
राइट राइट आपने सेक्सुअल हरासमेंट की बात की थी।
हम्म।
सो, मतलब अब कुछ एक्सपीरियंस शेयर करना चाहेंगे कि जो गर्ल्स हैं वो किस तरह मतलब आवाज़ उठा सकती हैं बोल सकती हैं क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि पता भी नहीं चलता और बहुत बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं।
बोलने नहीं देते हैं, बोलने नहीं देते। अगर वो बोलती है तो कहते हैं हमारी इज्जत, हमारी तो इज्जत खत्म हो जाएगी। मतलब अगर बेटी है उस, हाँ वही ना, बेटी की इज्जत खत्म हो रही है ना।
नहीं तो बेटी की तो इज़्ज़त खत्म हो रही है ना।
वही
जैसे मेरे साथ कुछ हुआ है और मैं बोलूँगी और मैं अपने पापा को बताऊँगी, तो मेरे पापा ये हो सकता है ये कह दें, फॉर एग्जांपल ये कह दें कि नहीं तुम चुप रहो, क्योंकि अगर हम बोलेंगे या फिर हम उन, उन लोगों को जाके बताएँगे कि आपके बेटे ने ये किया तो मेरी इज्जत खत्म होगी ना, मेरे साथ हुआ है।
हम्म। कैसे इन्फ्लुएंस कर सकते हो आप उन लड़कियों को? क्योंकि ये तो ज़रूरी है ना।
उनको इन्फ्लुएंस इस वे में करना पड़ेगा कि एक तो सबसे पहला औरतों से जो अपनी इज्जतें वाबस्ता कर रखी हैं ना, वो हटा दें। इसके लिए हमें डीकंडीशनिंग करनी पड़ेगी कि जो आपकी इज्जत ख़त्म हो रही है ना, वो सिर्फ बेटियों से नहीं हो रही है, वो बेटों से भी होगी, उतनी ही होगी। तो इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आप अपने बेटों की परवरिश उस उस हिसाब से करो, उनको उनकी कंडीशनिंग उस हिसाब से करो कि वो किसी के साथ गलत ही ना करें।
राइट
और अगर बेटी के साथ अगर कुछ गलत हुआ है तो वो आवाज़ उठाए, वो खड़े होके बोले, वो उतनी, उसको उतनी स्ट्रांग बनाओ।
क्योंकि बेटी के साथ अगर कुछ गलत हो रहा तो वो अकेली नहीं है ना करने वाली।
नहीं,
ऑब्वियसली कर
उस गलत उसके साथ हुआ है, she is the victim.
Right right right
पर उसी को विक्टिमाइज इतना कर दिया जाता है कि नहीं तुम्हारे साथ गलत हुआ और तुम ही चुप रहो, बोल ही नहीं सकते।
हम्म।
जैसे हम लोगों को, मुझे याद है कि हम उस टाइम पे, क्योंकि education का इतना ज़्यादा था ना कि कुछ बताएँगे तो education छुड़वा दी जाएगी, बड़ी मुश्किल से तो पढ़ने को मिल रहा है, पढ़ लेते हैं। तो अगर किसी ने छेड़ दिया, स्कूल में किसी ने छेड़ दिया या किसी ने कुछ बोल दिया, तो हम घर पे आके अपने पापा को नहीं बता पाते थे कि अगर हम बताएँगे तो शायद पापा हमारा स्कूल छुड़वा देंगे। हमें कुछ भी परेशानी होती थी कॉलेज में या कहीं भी, हम नहीं बता पाते थे कि हमारे साथ ये हुआ है। या हम स्कूल वैन में जा रहे थे, हमारी स्कर्ट के नीचे किसी ने हमारी थाइस पे हाथ रख दिया है, हम ये पापा को नहीं बता पाएँगे, कल से वो जान ही नहीं देंगे हमें।
जान देंगे।
तो ये बन जाती है। अब इसके लिए यही है कि आप awareness धीरे धीरे लेके आइए, और सबसे बड़ी चीज़ है कि तालीम अपनी बेटियों को जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो चुका है हो सके education दीजिए, इतना स्ट्रांग बना दीजिए कि वो बोल पाए इन सब चीज़ों के खिलाफ।
सो द ऐसा कहा जाता है कि by twenty thirty child marriage could be a history so is it possible कि 2030 तक बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा?
Yes, it could be possible. मुझे लगता है जिस तरह के स्टेप्स गवर्नमेंट उठा रही है तो उससे धीरे धीरे चेंजेस आएँगे और awareness आ रही है। जैसे अभी भी रिपब्लिक डे पे भी जब परेड थी तो उसमें महिलाएँ सबसे आगे थी और महिलाओं की इंडिपेंडेंसी पे बहुत ज़्यादा जो फ़िलहाल की गवर्नमेंट है वो, मुझे उनका ये स्टेप बहुत अच्छा लगता है, राजनीति और बाकी सब चीज़ों से हटके। जो बजट था उसमें भी महिलाओं पे बहुत ज़्यादा फोकस था, प्लस फेमिन रिजर्वेशन बिल आ रहा है। तो मुझे लगता है जिस तरह से महिलाओं पर फोकस हो रहा है उससे child marriage बहुत हद तक कम हो सकती है 2030 तक मुझे लगता है, क्योंकि अब education को लेके awareness आ रही है लोगों में तो वो हो जाएगा कम। बट child marriage से इतर हटके जो मुझे ये लगता है कि marriage is a big responsibility और इज़ अ बिग थिंग। तो it's not just about child marriage, marriage अपने आप में एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है और इसको तब तक नहीं करना चाहिए जब तक आप, आप में खुद में ये समझ ना आ जाए कि शादी क्या है, या नहीं तो फिर ज़्यादातर ये होता है कि शादी इसलिए करा रहे हैं कि बच्चे पैदा करना है या फिर घर संभालना है, बहू हमें इसलिए लेके आनी है क्योंकि वो घर संभालेगी। किसी भी कम्युनिटी में, किसी भी कम्युनिटी की हम बात करें, सब में यही हाल है। तो वो वैसा है। तो child marriage भी पहले शायद इसीलिए होते थे कि अब बच्ची जवान हो गई है या बच्ची अब उस लायक हो गई है या बच्चा हमारा उस लायक हो गया है कि बस अब शादी कर दो, घर के काम वाम कौन संभालेगा, घर के काम कर लेते हैं, तो वो इस वजह से होता था। तो अब धीरे धीरे awareness आ रही है तो मुझे लगता है हाँ बिल्कुल पॉसिबल है, कम हो जाएगा।
आपके अकॉर्डिंग क्या एज होनी चाहिए, मतलब एक लड़की की और एक लड़के की शादी की क्या एज होनी चाहिए?
तो ऑफिशियली लीगली जो एजेस हैं वो तो है ही, वो तो है ही।
वो तो एक अलग है,
इसके अलावा मुझे लगता है कि शादी की कोई एज पर्टिकुलर नहीं होनी चाहिए। शादी जब आपको लगता है कि हाँ अब मैं कर सकती हूँ या कर सकता हूँ या मैं इस इंसान के साथ ज़िंदगी गुजार सकता हूँ या सकती हूँ, तब आपको करनी चाहिए।
किस तरह की करनी चाहिए? मतलब फैमिली के मतलब जो अरेंज मैरिज ही ज़रूरी है फिर
इट डिपेंड्स, इट डिपेंड्स कि आपका, आप, आप किस तरह की करना चाहते हो। मुझे जहाँ तक लगता है कि शादी दो लोगों के बीच में होती है, लेकिन सामाजिक इंस्टीट्यूशंस है, है तो वह, वो कहते हैं ना कि शादियाँ तो दो खानदानों के बीच में होती हैं, साढ़े तीन लोग।
साढ़े तीन सौ लोगों के बीच।
तो मुझे लगता है जब जो शादी होती है वो दो लोगों के बीच में होती है, तो आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग उतनी हो कि आप कर पाएँ। बट अभी जो हालात हैं इस वक्त के वो ऐसे हैं कि शादी में भी a male person can't afford a wife जो डोमिनेट है, जो डोमिनेटिंग है।
हम्म।
उनको चाहिए वैसी बीवी जो थोड़ा उन, उनसे दब के रहे, उनसे ज़्यादा ना कमाती हो। और ये हर जगह पर है कि हमसे थोड़ी कम आनी चाहिए, थोड़ा ठीक है जॉब कर रही है कोई बात नहीं, ठीक है घर का थोड़ा सा घर का काम भी कर लो, क्या हो गया जॉब ही तो कर रही हो। पर ये मर्द से कभी, पर ये मर्द से कभी एक्सपेक्ट नहीं करता ना कोई कि आप
पॉसिबल ही नहीं है ना अगर वो जॉब नहीं, आई थिंक ये पॉसिबल ही नहीं है। अगर वो जॉब करती है तो वो कैसे घर का काम कैसे कर पाएगी?
करती हैं। मैं, मैं बता रही हूँ आपको, मैं जानती हूँ ऐसी कितनी महिलाओं को जो हमारे ऑफिस में आती हैं और वो घर का सारा काम करके आती हैं, वो अपनी सास को खाना खिला के आती हैं, सास को चाय पिला के आती हैं और फिर वापस जाके फिर से जाके अपनी सास को और अपने मियाँ को खाना बना कर खिला रही होती है।
हम्म।
तो ये एक्सपेक्ट हमेशा औरत से किया जाता है, मर्द से कभी नहीं किया जाता है। तो जब आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी ये समझ में आ जाए कि जो आप काम कर रहे हो उसको डिवाइड करना है, हर एक चीज़ में आपको सिर्फ शादी के लिए बीवी या पति नहीं ढूंढना है, आपको इक्वल पार्टनर ढूंढना है, एक हमसफ़र जो इक्वली आपके कंधे से कंधे मिला के चल सके, या आप किसी को आगे या पीछे नहीं चलना है, सब बराबर चलना है। जब आपको ये लग जाए कि आप ये कर सकते हो, तब मुझे लगता है आपको शादी करनी चाहिए, वरना अपनी या किसी और की ज़िंदगी बर्बाद करके क्यों, क्यों ही करनी है, मत करो।
Sadaf, आपने भी देखा होगा कि Indian parents are specially focus on saving all their lives for their daughters wedding rather than investing in her dreams.
हम्म।
सो, इस पे आपका क्या स्टैंड है? ऐसा क्यों, मतलब उनकी सोच ही ऐसी होती है कि भाई पूरी लाइफ सेव करना सिर्फ बेटी की शादी के लिए।
हम्म। हाँ, तो ये ना एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर ही बन गया है हमारी सोसाइटी में, और ये पहले से ही चला आ रहा है कि बेटी है तो उसकी शादी करनी है, बेटी है तो पराया धन है, बेटी को कभी आपने अपना माना ही नहीं, बेटी हमेशा है तो ये तो दूसरे घर की है। तो और लेकिन जो बेटा है उसके आपको प्रॉपर्टी भी उसको देनी है, उसको बिजनेस भी करा के देना है, उसकी शादी भी करनी है, उसके सारे काम करना है, लेकिन बेटी को सिर्फ शादी करा के भेज दो, ख़त्म करो। बट उसकी जगह पे अगर आप, एक तो ये भी है कि जो इंडियन मैरिजेज हैं वो कितना दहेज और डॉरी के साथ होती हैं, इतना ज़्यादा होती हैं कि जब से बेटी पैदा होती है तब से लेके उसकी शादी तक बाप सेव करना शुरू करता है और तब जाके वो उसकी शादी करा पाता है। तो अगर वो जो सेव कर रहे हैं वो उनके दहेज में ना देके उनको उनकी सपनों में उनके उनको ख्वाब दिखाएंगे, उनको पढ़ाई लिखाई में, उनके तालीम में अगर इन्वेस्ट करेंगे, तो जो शादी के बाद एक लड़की अपंग हो जाती है ना, ब- बिना पढ़ी लिखी लड़की है, उसकी आपने दहेज देके शादी करा दी, उसके बाद उसको कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है शादी में, वो अपनी शादी नहीं छोड़ पाएगी। क्यों नहीं छोड़ पाएगी? क्योंकि उसके पास कोई बैकअप ही नहीं है। बाप ने तो दहेज देके ख़त्म कर दिया, बेटे के पास तो प्रॉपर्टी होती है, वो तो कुछ भी कर पाएगा। और यहाँ पे आप प्रॉपर्टी राइट्स भी तो नहीं दे रहे हो। मैं हमेशा कहती हूँ डॉरी की जगह और ये जो आप पैसे इकट्ठे कर करके दहेज कर रहे हो, इसकी जगह प्रॉपर्टी राइट्स दो ना उनको। अगर आप प्रॉपर्टी राइट्स दोगे उनको तो उनके पास बैकअप होगा, वो स्टैंड ले पाएंगी। अभी जैसे बोलते हैं कि शादियों में अभी डाइवोर्स रेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है ना, बढ़ गया है, वो इसी वजह से तो बढ़ रहा है क्योंकि लड़कियां अवेयर हो रही हैं, और लड़कियां अवेयर हैं, इंडिपेंडेंट हैं, कमा सकती हैं, खुद से रह सकती हैं, अकेले रह सकती हैं, दूसरा पार्टनर ढूंढ सकती हैं, तीसरा पार्टनर ढूंढ सकती हैं, वो जो चाहे वो कर सकती है, वो इतनी इंडिपेंडेंट है।
बहुत बढ़िया, right.
पर अगर हम मुझसे पहले वाले जनरेशन की मैं बात करूं, वहाँ पे अगर आप देखोगे मेरी अम्मी हुई, मेरी खाला हुई या मेरी फुप्पो हुई, अगर उनकी शादी में कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है, इवन डोमेस्टिक वायलेंस तक होता है, वो भी हो रहा है, तो वो शादी छोड़ ही नहीं पाएंगी, क्योंकि किसके घर जाएंगी? उस घर से तो आपको ये बोल के निकाल दिया गया कि आप पराया धन हो, और इस घर में आपके साथ मारपीट हो रही है, तो आपका घर कहाँ बचा? तो इससे दहेज और बाकी सब चीज़ों से बेहतर ये है कि आप अपनी बेटी को इंडिपेंडेंट बनाओ। जब वो फाइनेंशियली, इकोनॉमिकली, सोशली, इमोशनली हर तरीके से इंडिपेंडेंट होगी ना, तो फिर उसको आपके दहेज की ज़रूरत नहीं होगी।
Sadaf, do you want to give any message to all the parents who are watching us, or especially them who are blessed with daughters?
बिल्कुल, मैं मैसेज देना चाहूँगी उन पेरेंट्स को। एक तो ये कि आपके घर में बेटी हुई है तो बेटी बोझ नहीं है। बेटी और बेटे में कोई फ़र्क ना करें, बराबर समझें, वही इम्पोर्टेंस है जो बेटे को दे रहे हैं, तब जाके हमारे समाज में बदलाव आएगा। एक बेटी वो सब कुछ कर सकती है जो एक बेटा कर सकता है। एक शेर है रहमान मुसव्विर साहब का कि अ, हम उन्हें पर तो देते हैं मगर उड़ने नहीं देते। मेरी बेटी बुलबुल है लेकिन पिंजरे में रहती है। तो हम, हमारी बेटियाँ हैं, हम उनको पर देते हैं, हम उन्हें पढ़ाई करने की इजाज़त भी दे देते हैं। अब आजकल का जो मॉडर्न दौर चल रहा है, लेकिन फिर भी हम उन्हें उनके हिसाब से जीने नहीं देते हैं। मेरा सिर्फ इतना मैसेज है कि उनको पढ़ाई दो, उनको तालीम दो, उन पर रेस्ट्रिक्शन ना लगाएं, उनको अपने हिसाब से जीने दें, उड़ने दें, गिरने दें, फिर संभलने दें। जब वो उड़ेंगी, फिर वो गिरेंगी और फिर वो संभलेंगी ना, तब वो मजबूत बन जाएंगी। और जब वो मजबूत बन जाएंगी तब उन्हें आपकी या किसी भाई की या किसी शौहर की या किसी मर्द की हिफाजत की ज़रूरत नहीं होगी।
सो तो feminism पे आप क्या किस तरह देखते हो? feminism क्या है एक्चुअली? जैसे कि मैं जानता हूँ feminism that women should have equal rights and opportunities as equal to man.
हम्म।
जो आदमी के पास एक अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जो अधिकार हैं, सेम औरतों के पास हैं।
हम्म। हम्म।
बट ये feminism कहाँ से आता है? मान लो अगर आपने कुछ बोल दिया तो चार लोग आ जाते हैं कि ऐसे आप क्यों बोल सकते हो।
हम्म। हम्म।
सो, आप मुझे बताएंगे एक्चुअल डेफिनेशन क्या है feminism की?
हाँ, तो feminism जो है, feminism आया है आपका, जो इसकी शुरुआत हुई थी वो हुई थी यूएस से। यूएस में राइट टू वोट के अधिकार को लेके महिलाओं महिलाओं ने अपना मूवमेंट स्टार्ट किया था। और उस टाइम पे महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं होता था, मर्द सिर्फ वोट देते थे। तो वहाँ से इन लोगों की शुरुआत हुई कि हमें जेंडर इक्वालिटी चाहिए in each form, economically, politically, socially, emotionally, physically, हर एक चीज़ में हमें चाहिए जेंडर इक्वालिटी। अभी जो feminism की डेफिनेशन है वो है कि हर एक जेंडर को आप बराबर समझो। मर्द को, कोई मर्द सुपीरियर नहीं है, कोई महिला सुपीरियर नहीं है, कोई एलजीबीटी क्यू सुपीरियर नहीं है, कोई इन्फीरियर नहीं है, सब बराबर है। Feminism is just is all about equality. ये सिर्फ इक्वालिटी की बात करता है हर एक प्लेटफॉर्म पे। वेज गैप नहीं होना चाहिए, आप किसी कोई जॉब कर रहे हैं उसमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए कि ये वाली जॉब मर्द कर सकता है, ये वाली जॉब औरत नहीं कर सकती है। तो feminism बहुत बहुत ज़्यादा सिंपल सिंपल सा एक आइडिया है, एक बहुत सिंपल, इसको बना दिया है बहुत टफ,
बट इसको गलत यूज़ क्यों किया जाता है?
इसको गलत।
मान लो कोई भी ऐसी अपॉर्चुनिटी या कोई भी ऐसे मौके नहीं है जो सेम नहीं है, सभी को मिल रहे हैं, दोनों को बराबर मिल रहे हैं, कुछ भी ऐसा नहीं है जिसमें वो नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो मतलब क्यों क्यों इसका एग्जैक्टली
ये आज का दौर है ना, ये आज का दौर है जहाँ पे मिल रहे हैं और अभी भी पूरी तरीके से नहीं मिल रहे हैं। आप कहीं पे भी चल, रूरल एरियाज में, रूरल एरियाज की मैं बात करती हूँ, अर्बन में भी अभी बहुत सारी जगह पर वेज गैप। आज भी हमारे, मैं media की अगर बात करूँ तो media में महिलाओं को कम पैसे मिलता है, मर्दों को ज़्यादा पैसे मिलता है। अभी मुझे लगता है कॉर्पोरेट सेक्टर में, आईटी और या बिजनेस सेक्टर में उतना वेज गैप नहीं होगा, लेकिन media है और भी बहुत सारे सेक्टर्स हैं जिनमें वेज गैप है और डिस्क्रिमिनेशन है कि महिला है अगर तो ये ये काम कर सकती है और अगर पुरुष है तो ये नहीं कर सकता है। मैं media की बात बताती हूँ, अगर ये महिला है तो ये फ़ील्ड पे नहीं जा सकती है या ये फ़ील्ड पे आधी रात को नहीं जा सकती है।
बट media में तो जाते हैं सारे फीमेल्स कवर करती हैं ग्राउंड से जाकर।
बहुत कम है, बहुत कम है। नाम गिनाइए।
ओके नहीं you know बेटर आप अंदर की रियलिटी आप ज़्यादा जानते हैं।
कितने होंगे? कितने होंगे? वही बहुत कम है।
देखो बाकी सेक्टर्स की तो मैं बताऊँ
हमेशा क्या होता है ना, प्रेफरेंस दिया जाता है। जब शूट पे, फ़ील्ड पे महिला, फ़ील्ड पे किसी को भेजा जाता है ना, तो अगर मेरी जगह पे कोई पुरुष कैमरा पर्सन होगा ना, वो उसको भेजेंगे, वो मुझे नहीं भेजेंगे, क्योंकि वो प्रेफरेंस होता है कि एक तो एक तो रीजन ये होता है, इनसिक्योरिटी है, और फिर दूसरा ये है कि महिलाओं को आपको ज़्यादा सिक्योरिटी देनी पड़ती है।
लड़का है। क्या रीजन क्या होता है प्रेफरेंस के? इनसिक्योरिटी या फिर
अगर आप उनको रात को भेज रहे हैं तो ये आपकी ज़िम्मेदारी बन जाती है फिर कि उनकी प्रोटेक्शन करो और एटसेट्रा एटसेट्रा।
हम्म राइट
दूसरा एक जो सबसे बड़ा रीज़न इस वाली फ़ील्ड में जिसमें मैं हूँ और यहाँ पे हम कैमरा उठाते हैं, कैमरा उठा के, कैमराज होती हैं, लाइट्स होती हैं, बहुत सारी चीज़ें उठा के जाना पड़ता है, तो उनको लगता है कि मर्द है, मर्द फिजिकली फिट है, ये उठा सकता है और औरत नहीं उठा सकती है।
उठा लेगा।
तो इस तरह के जो डिस्क्रिमिनेशन है ना, इन सब चीज़ों की वजह से feminism की शुरुआत हुई है। और feminism की शुरुआत राइट टू वोट से हुई थी, जो बहुत बे, बेसिक राइट है। अभी तो सभी जगह पे राइट टू वोट।
बहुत मिसयूज भी करते हैं feminism का।
हाँ, जैसे?
बहुत ज़्यादा मतलब अगर अगर मैं कानून की बात करूँ अगर आप मुझ पर कोई भी एलिगेशन लगा रहे हो तो मेरे पास वो राइट ही नहीं है कि मैं उसको प्रूव कर सकूँ कि मैं कितना सही हूँ।
हम्म हम्म हम्म
अगर कोई लड़की बोल रही है तो मतलब वो सही होगी सच ही होगी वो।
हम्म। तो ये आप कह सकते हैं कि जेंडर न्यूट्रल लॉज हमारी कंट्री में होने चाहिए। हमारी कंट्री में अभी क्या है कि अगर कोई रेप विक्टिम है, महिला है और वो रेप विक्टिम है, तो जो उसकी गवाही होती है ना, वही प्रूफ होती है।
हम्म।
जो उसका फर्स्ट स्टेटमेंट होता है ना रेप विक्टिम का, वही प्रूफ होता है। और ये क्यों होता है? क्योंकि हमारे ये कहाँ से शुरुआत कहाँ से हुई थी, हमारे देश में इतने ज़्यादा रेप बढ़ गए थे महिलाओं के खिलाफ और इतने ज़्यादा सेक्सुअल हैरेसमेंट के केसेस आ रहे थे कि उनको ये करना पड़ा कि कोई भी महिला अगर अपना रेप की बात आके बता रही होगी, मुझे नहीं लगता कि कोई रेप विक्टिम आके झूठ में ये बोलेगी कि मेरे साथ रेप हुआ है।
हम्म। नहीं सिर्फ एक रेप की बात नहीं है सिर्फ एक रेप ही क्राइम नहीं है बहुत सारे और भी चीज़ें हैं।
बहुत सारे सेक्सुअल हैरेसमेंट भी हैं या sexual harassment at work place है जो आजकल पॉश भी आ गया है, तो ये सारे लॉज तो जेंडर न्यूट्रल हैं।
या
जैसे POSH sexual harassment work place है, तो वहाँ पे तो आदमी भी जाके कंप्लेन कर सकते हैं और वो भी कर सकते हैं और दोनों को बराबर का ये दिया जाता है। अब जहाँ तक ये जेंडर न्यूट्रल लॉ की आप बात कर रहे हैं कि लड़कियाँ मिसयूज़ कर रही हैं, तो पहले लड़कियाँ अवेयर नहीं थी अपने राइट से, उनको पता ही नहीं था कि
पहले अवेयर नहीं थे कि मिसयूज कैसे किया जाए।
<laughs> नहीं, ये नहीं कह सकते हम ये <laughs> वाओ
अब भी अवेयर हो गई तो मिसयूज करती हैं।
नहीं, अब वो अवेयर हो गई हैं, उनको पता है कि हमारे क्या राइट्स हैं, तो वो कहते हैं ना कि इतनी सी चीज का इतना बड़ा बन सकता है, पर अगर कुछ नहीं होगा तो कुछ भी नहीं बनेगा।
हम्म।
अगर आपने इतना सा कुछ किया होगा तो ये हो सकता है कि आपने उसे टच किया हो या आपने उसके साथ कुछ थोड़ा बहुत हैरेसमेंट किया हो, अब उसको लगे कि मुझे इससे बदला लेना है तो मैं इस पर रेप का केस लगा देती हूँ, या फिर मैं इससे जितने सारे जो मेरे मुझे स्ट्रांग बनाए या मेरा पार्ट को स्ट्रांग करे वो सब लगा देती हूँ।
मान लो आप आ,
वो हो सकता है, बट होता है, ऐसा नहीं है कि सारे ही गलत नहीं होते हैं।
आपने मुझसे लिफ्ट मांगी, मेरे पास गाड़ी है, बाइक है, मैंने नहीं दी आपको, ईगो हर्ट हो गई आपकी, आपने वो सारे एलिगेशन मुझ पर लगा दिए, आपने कुछ भी बोल दिया, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
हम्म। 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 मुझे तो लगता है, मैंने तो अभी तक सुना था कि मेल ईगो ज्यादा हर्ट होती है, फीमेल ईगो हर्ट होगी।
ये मिसयूज नहीं है? नहीं, बिल्कुल
<laughs> नहीं, मेल ईगो ज्यादा हर्ट होती है।
नहीं, नहीं सभी को होती है।
ओके, तो इस
तो फिर वो क्या होता अगर ईगो हर्ट नहीं हुई तो वो फिर क्या होता, क्यों इतने एलिगेशन लगा दिए जाते? मैंने अगर आपको लिफ्ट के लिए मना कर दिया, मैं मना कर सकता हूँ बिल्कुल,
हम्म हम्म वो ईगो हर्ट वाली बात नहीं है, लेकिन दे- देखिए जो गलत है वो गलत है। मैं यहाँ पे उन लड़कियों को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करूंगी जो किसी भी लॉ का मिसयूज कर रही हैं या फिर कुछ हुआ नहीं है और वो जाके किसी पे एलिगेशन लगा दे रहे हैं, उनकी जिंदगियां बर्बाद हो जा रही हैं। मैं कभी सपोर्ट नहीं करूंगी, ये गलत है। अगर लड़के की तरफ से हो रहा है तो गलत है, लड़की की तरफ से हो रहा है तो भी गलत है। feminism इक्वालिटी की बात करता है।
हमारा स्टैंड कौन लेगा? आप अगर स्टैंड ले
Feminism is not about women only. I am saying feminism is about all the genders. जब feminism बात कर रहा है ना, तो वो मर्दों के इक्वल राइट्स की बात कर रहा है, वो महिलाओं के इक्वल राइट्स की बात कर रहा है, वो एलजीबीटीक्यू के इक्वल राइट्स की, वो सारे जेंडर की बात कर रहा है। अभी जो feminism को लेबल कर दिया गया है या feminism को जिस तरह से समझा गया है, वो समझा गया है कि सिर्फ महिला ही होगी और महिला के राइट्स पे बात करेगी। Femnist मर्द भी होते हैं, बहुत सारे मर्द हैं जो Femnist हैं।
हम्म राइट,
मैं अपने पापा को Femnist मर्द मा, मानती हूँ। उन्होंने जिस तरह से हम लोग के इक्वल राइट्स के लिए इस तरह के लिए लड़ा, तो अभी भी जो feminism को समझा जा रहा है ना, बहुत गलत तरीके से समझा जा रहा है कि this is all about women, जैसे कि महिलाओं की बात करेंगे, महिलाओं का ही होगा सब कुछ, ऐसा नहीं है। feminism हर एक जेंडर की बात करता है।
ओके, लाइक फिर हमारा स्टैंड कौन लेगा, मैं ये समझ नहीं पा रहा। अ, अगर मैं आपकी आपकी अगर मैंने मैंने प्रोफाइल देखी तो आप भी सिर्फ वुमेन्स का ही सेफ गार्डिंग करते हो आप, ठीक है, उन्हीं के बारे में उन्हीं का स्टैंड लेते हो, या फिर अगर किसी बाहर चार लोगों की भी बात करें तो वो भी वुमेन को ही देखेंगे कि भाई इसकी गलती होगी हंड्रेड, तो फिर हमारा क्या होगा, हमारा कौन स्टैंड लेगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे पास जेंडर न्यूट्रल लॉ भी नहीं है।
स्टैंड लेने वाले बहुत सारे लोग हैं जो लेते भी हैं। जहाँ तक आपने मेरी बात की कि मैं सिर्फ महिलाओं का स्टैंड लेती हूँ, तो मैं अपने एक्सपीरियंस पे बात करती हूँ, क्योंकि मैं महिला हूँ और मैंने बहुत सारी चीज़ें एक्सपीरियंस की हैं।
ओके, अगर आप किसी को गलत देखते हैं तो आप मर्द का भी लेंगे।
बिल्कुल, अगर किसी मर्द ने गलत किया है तो मैं उस मर्द को भी कंडेम करूंगी ना। मतलब अगर किसी औरत ने गलत किया है तो मैं उस औरत को भी कंडेम करूंगी।
हम्म, आपकी नज़र आपकी नज़र में मर्द तो गलत कर ही रहे हैं, मतलब अगर कोई औरत गलत,
हाँ, अगर कोई औरत भी गलत करेगी तो मैं उसको भी कंडेम करूंगी। वही है, मैं सिर्फ महिलाओं को मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि महिलाओं को सदियों से दबाया जा रहा है और औरत औरत हमेशा से यहाँ रही है, मर्द हमेशा से यहाँ रहा है, एक इमेज हमेशा से यहाँ रही है और औरत को हमेशा से यहाँ देखा जा रहा है।
राइट, ये फैक्ट है। एक इमेज यही रही राइट
तो जब मैं औरतों की बात करूँ तो हमेशा से जैसे होता है ना कि रिजर्वेशन क्यों दिया जा रहा है ओबीसी एससी एसटी को, क्योंकि वो यहाँ पे है ना, जनरल यहाँ पे है, तो उनको यहाँ पे लाने के लिए दिया जा रहा है ना वो रिजर्वेशन।
हम्म। राइट बट अभी तो वो यहाँ निकल गए जनरल और नीचे आ गए।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
<laughs>
तो equity and equality, so equity is all about to comes here.
Right
तो जब वो इक्विटी दी जा रही है तो जैसे आपने कहा कि मैं हमेशा महिलाओं का साइड लेती हूँ, तो महिलाओं का साइड इसलिए ले रही हूँ कि वो यहाँ से यहाँ पे आ पाए।
थोड़ा मर्दों के बारे में पोस्ट करें हमें भी अच्छा लगेगा।
थोड़ा सा मैं मर्दों के बारे में भी पोस्ट करती हूँ, बिल्कुल करूँगी। अगर मुझे लगेगा कि कोई महिला गलत कर रही है किसी मर्द के साथ तो मैं बिल्कुल लिखूंगी।
तो मेल और फीमेल सेम होते हैं? लाइक बायोलॉजिकली आंसर मैं एक्सपेक्ट नहीं करूंगा।
हम्म।
बायोलॉजिकली बहुत आर डिफरेंट
Biologically both are different. Male और फीमेल कभी इक्वल नहीं हो सकता है या सेम नहीं हो सकता है। मुझे ऐसा लगता है महिलाएं ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं, महिलाएं इमोशनली बहुत स्ट्रांग होती हैं, महिलाएं फिजिकली भी स्ट्रांग हो सकती हैं।
स्ट्रॉन्ग ज़्यादा होती हैं।
वो भाई वो फिजिकली तो बायोलॉजिकल वाली चीज़ आ जाती है कि इतना कैपेबल नहीं बनाया गया कि मैं शायद पंद्रह किलो का वज़न उठा पाऊँ, एक मर्द उठा सकता है बीस किलो, वो हो सकता है मेरी कैपेसिटी ना हो कि मैं दस किलो भी उठा पाऊँ। तो फिजिकली हो सकता है डिफरेंट, बट मुझे लगता है कि इमोशनली, मेंटली और हर एक चीज़ में मुझे ऐसा लगता है कि महिलाएं बहुत स्ट्रांग होती हैं और ये कभी भी इक्वल नहीं हो सकती हैं। क्योंकि आप ऐसे भी देखो ना कि जब महिला एक घर चला रही होती है, जब पूरी वो पूरा घर चला रही होती है, कितने सारे लोगों को डील कर रही होती है, इवन आज भी वो नौकरी भी कर रही है, वो घर का काम भी कर रही है, तो महिला और मर्द बराबर कैसे हो सकता है?
तो तो मर्द इमोशनली स्ट्रांग नहीं होते।
मर्द इमोशनली स्ट्रांग होते हैं, बट मुझे लगता है कि महिलाएं ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं।
मर्द किस चीज़ में स्ट्रांग है? आपकी आपकी नज़र में किसी चीज़ में है वो लाई करते हैं कहीं?
<laughs> मर्द स्ट्रांग होते होंगे, मुझे लगता है अच्छे मर्द इमोशनली, बिल्कुल बिल्कुल मर्द एग्जिस्ट करते हैं।
दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं मर्द आपके लिए या नहीं करते?
मुझे लगता है ये भी मुझे लगता है, और मैंने अपने फेसबुक पे भी लिखा है कि सबसे बड़े जो विक्टिम है ना पेट्रियार्की के, वो मर्द हैं। मर्दों को औरतों से ज़्यादा नुकसान हुआ है। औरतों को तो हुआ है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट हुआ है, उनको जितना नीचे दबाया जा रहा है, पर मर्दों को और ज़्यादा हुआ है। क्योंकि जिस तरह से एक्सपेक्ट किया जाता है ना एक मर्द से कि आप घर के लिए काम करो या career is the only option for you, अगर आप पैसा नहीं कमाओगे आपकी शादी नहीं होगी, आपको इतना स्टेबल होना चाहिए, आपको इतना कमाना चाहिए, आपके पास ये फ्लैट होना चाहिए, आपके पास ये गाड़ी होनी चाहिए, ये सारे जो नॉर्म्स बनाए ना, ये इसी पेट्रियार्की ने तो बनाए।
राइट
जब आप एक बीवी नहीं ढूंढ के इक्वल पार्टनर ढूंढोगे तो ना तो आपको फ्लैट खरीदने की जरूरत पड़ेगी, ना आपको गाड़ी खरीदने की जरूरत पड़ेगी, साथ में मिलकर खरीदोगे ना फिर तो। दूसरा, जो इमोशनली नल बना दिया गया है ना मर्द को, कि मर्द रो नहीं सकते, मर्द को दर्द नहीं होता है, मर्द इमोशंस नहीं दिखा सकता है।
हम्म।
मुझे लग, मुझे ऐसा लगता है कि वो मर्द कितना प्यारा होता होगा जो बहुत इमोशंस के साथ रो दे, जो खुद को इमोशनली इतना वल्नरेबल दिखा दे। बट इस पेट्रियार्की ने, इस पेट्रियार्की ने आपका इतना नुकसान किया है ना कि आपको हमेशा एक स्ट्रॉन्ग इमेज में दिखाया है।
मुझे ऐसा लगता है कि अभी इतनी awareness इतनी हो गई है कि औरतों ने मर्दों को रुला के रखा हुआ।
<laughs> ये अच्छी चीज़ है आई लाइक इट ये तो बहुत अच्छा है।
नहीं सीरियसली है अभी भी।
ये अच्छा है कि आपके इमोशंस बाहर आ रहे हैं। मैंने कभी मर्द को अपने गाँवों में या कहीं पे भी रोते हुए नहीं देखा था।
तो सही है आपकी नज़र में गलत है।
बहुत अच्छी चीज़ है ये कि मर्द रो रहा है हाँ।
रोना।
इससे प्यारी क्या बात होगी कि वो इमोशंस निकल रहे हैं।
आप मर्दों को रोना देखना
रोना इज़ लाइक कि जब आप आप इमोशनल वल्नरेबिलिटी दिखा रहे हो अपनी, कि आप यहाँ पे वल्नरेबल हो, मर्द भी वल्नरेबल हो सकता है, मर्द हमेशा स्ट्रांग नहीं रह सकता। जैसे औरतें वल्नरेबल हो सकती हैं या औरतें स्ट्रांग हो सकती हैं, वैसे ही मर्द स्ट्रांग होने के साथ साथ वल्नरेबल भी हो सकता है।
राइट
ये जो नोशन है, इसको हमको ये कॉमन करना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ़ औरतों के बारे में बोलती हूँ, मर्दों को भी बोलती हूँ।
मैंने तो बेसिकली Sadaf कुछ करियर एडवाइस देना चाहोगे फीमेल्स के लिए?
मर्दों का नुकसान हुआ है ये। बिल्कुल, सिर्फ़ फीमेल ही क्यों, सबके लिए। सबके लिए मैं सिर्फ़ करियर वाइज इतना ही कहना चाहूँगी कि स्ट्रक्चर से हटके सोचें, दिमाग के ढांचे जो कंडीशनड कर दिए गए हैं कि अगर आप औरत हो तो आप टीचर बन सकती हो, आप डॉक्टर बन सकती हो, और अगर मर्द है तो वो किसी भी प्रोफेशन में जा सकता है। मेरा ये कहना है कि आपका जो पैशन है, जो आपको लगता है कि आपकी पैशन फॉलो, कोई एक ऐसा काम जिसको आप 24 घंटे बिना सोए कर सकते हो, वो काम आप अपने करियर में लेके जाइए। और वो काम कुछ भी हो सकता है, वो सिंगिंग हो सकता है, वो म्यूजिक हो सकता है, वो डांस हो सकता है, वो पोइट्री हो सकती है। जैसे फैज़ अहमद फैज़ हैं, जावेद अख्तर साहब हैं, डांस में बहुत सारे लोग हैं, even doctor A P J Abdul Kalam जिन्होंने मिसाइल बना दी। तो जब आप स्ट्रक्चर से हट के सोचते हो ना, तब आप कुछ अलग कर पाते हो। जब आप स्ट्रक्चर में रह के सिर्फ डिग्रियाँ हासिल करके सिर्फ नौकरी करना चाहते हो तो सिर्फ आप फिर वही वही करते रह जाओगे। लेकिन जब आप स्ट्रक्चर से हट के अपने दिमाग के जालों को हटा के थोड़ा अराउंड दुनिया में देखोगे और अपना पैशन फॉलो करोगे, तो आप ज़रूर कुछ बदलाव ला पाओगे समाज में।